तब्लीकी जमात के आठ जमाती नागपुर से पिछले माच अबलपुर आय थी जमातियों को जिला प्रशासन ने एक नीजी अस्पताल में आइसूलेट किया था अस्पताल में कुछ दिन रहने के बाद इने एक मस्जिद में क्वारंटाइम किया गया जहां क्वारंटाइम रहने और निगेटिव रिपोर्ट आने के बाद जिला प्रशासन द्वारा शुकरवार को जमातियों की निगेटिव रिपोर्ट आने के बाद उन्हीं स्वास्तो होने का साटीफिगर दे कर अपने अपने घर जाने की अनुमती दी गई क्वारंटाइन पूरा करने के बाद जमातियों ने बताय कि वो 16 मार्च को नागपुर में एक धार्मिक प्रवचन और प्रसिक्षण में शामिल होने गए थी प्रसिक्षण के दौरान 25 मार्च को देश में लॉगडाउन लग गया ACP नागपुर के अनुमत के बाद हम मसजिद में ही रह रहे थी 3 अप्रेयल को हम 8 लोगों को मसजिद से निकाल कर विधायक होस्टल में कुरेंटाइन किया गया 6 अप्रेयल को हम लोगों का पहला कोरोना का सैंपल टेस्ट के लिए लिया गया जिसमें सभी की रिपोर्ट निगेटीव आई, जिसमें साथ लोग पॉजिटीव आई, वहीं बार अप्राइल को हम लोगों को म्यो अस्पताल नागपुर में कोविड-19 के आईसूलेशन वार्ड में 15 दिनों तक गहन चिकित्सा के लिए रखा गया, एबं 25-26 अप्राइल को दोनों बार रिपोर्ट निगेटीव आने के बार 27 अप्राइल को हमें अस्पताल से छुट्टी दे दी गई, 28 अप्राइल को नागपुर कलेक्टर से अनुमती मिलने के बाद हम जबलपुर आ गये, और जबलपुर जिला प्रशासन ने हमें सुखसागर अस्पताल में जिला प्रशासन और स्वास्त विभाद द्वारा हमारा पूरा ख्याल रखा गया, इधर जिला प्रशासन भी जमातियों द्वारा प्रशासन को किये गए सहियों की तारीफ कर रहा है कि इन्हों को जैसी पता चला फौरी तोर से हम लोगों की बस विक्तोरिया विक्तोरिया से सेंपल लेकर सुखसागर में दो दिन के लिए कुरंटाइन किया गया तीसरे दिन शाम को हमारे डाक्टर संजय मिश्रा सर ने हमको खुद ये ख़बर दी कि भाई सारे साथियों का नेगेटिव आया है तो ऐसी खुशी हो रही थी है खुशी वैसी लोग सहस्जे में गर गए और बहुत ज्यादा हम लोग खुशी लेकिन आगे और चलें कि भाई रफिय हमत और मेश्रा डाक्टर साहब ने ये मश्रा करके अपने एडिशनल केलेक्टर हर्षे दिक्षिक साहब से मदिना मस्ज चिक्षी होक जड़ा किया गया दूर्यजा बना कर रखी गए किसी खुशी खुशी को बाहर जाने दिया गया इसका पालन किया गया और हम इस वक्त सब्स्यादա क्ग्राकर रसे मश्जद कमिटी के क्योंकि नागपूर ने दो दिन कोरेंटेंट किया और दोनों दिन हम लोगों को घेल लिया गए कि इनको यहां से भगाए जाए तो हम इनका भी बहुत सलूट करते हैं सलाम करते हैं और इनका बहुत बहुत शुक्रियादा करते हैं और परविन बानु का भी जो हमारे वाड की इसी वाड की पारशद हैं परविन अंसारी इन्हों ने भी हमारे नाकूर्ट से लेका यहां तक बहुत जादा ख्याल लगा रहा हर तरह की मदद की और उन तमाम लोगों का इसमें हमारे हिंदू भाई और मुस्लिम भाई सब शाम ओर वाई तरहरे हैं ने इनगी करोना संक्रमण के दोरान हमारा पूरा विश्व और देश इसका सामना कर रहा है हमारे ये भाई नागपूर से आये थे और मैं सुकसागर सेंटर का इंचाज हूँ प्रभारी हूँ तो ये सुबह सुबह नागपूर से बस द्वारा पहुचे थे और फिर ये हमारे साथ सुकसागर सेंटर में इनोंने कुछ दिन कुरिंटाइन का समय व्यतीत किया बड़े संयम के साथ बड़े नियम के साथ ये लोग हमारे सेंटर में रहे ना हमें किसी प्रकार की कोई परिशानी इन लोगों के साथ हुई और हम लोगों ने ये पूरा प्रयास किया कि इन लोगों को किसी भी तरह के परिशानी का सामना ना करना पड़े लेकिन जैसा परिक्षण होता है देखे इन लोगों के कितने टेस्ट हो चुके इन लोगों का एक टेस्ट हुआ जो पॉस्टेव आया नापपूर में उसके बाद इनके दो परिक्षण और वहां नेगेटिव हुए और हमारे हाँ आने के बाद भी हमने ये प्रयास किया और इनका एक एक टेस्ट फिर से कराया जो की नेगेटिव आया इसमें निश्चित तोर पे हमें थोड़ा सा ये तकलीफ हुई कि जितने लोग थे उसमें से एक जो सबसे छोटी उमर का व्यक्ति था उसके टेस्ट का रेजल्ट लेट हुआ तो विचारे को अकेले एक या दो दिन दो दिन वहां पर और रुपना पड़ा लेकिन उसने भी कभी भी हम लोगों को परेशान नहीं किया और मैं आप लोगों को बहुत-बहुत बधाई देता हूँ कि अपने इतने नियम से इतने सहीम के साथ अपना कॉरंटाइन समय है जैसा प्रामारिक जिसको अपन वोलते है यूनिवर्सल वैसा ब्यतीत किया है ऐसा बहुत कम लोग करते हैं कखा इनको कॉरंटाइन किया गया था मस्जिद में किया गया था 14 दिन के लिए और इन्होंने उसे पूरी तरह से पूरे नियम के साथ पालन करके पूरा किया इन लोग कुल आठ वेक्टी थे और ये आठो वेक्टी सुखसागर से यहाँ पर आये थे सुखसागर मेडिकल कॉलेग्स से और 14 दिन के लिए हमें हिदायत दी गई थे अपने आसपास की हर छोटी बड़ी खबर तेखने के लिए हमारे चैनल पुलिस बीरोक्रेट्स न्यूज को बैल आइकान दबा कर सब्सक्राइब करें जिससे आपको हर खबर समय से मिलती रहे अधिक जानकारी लिए हमसे संपर्क करें हमारे कॉंटेक्ट नंबर है 9039011886 एवं 9770229999